नाजरें एक छोटी से ब्रेक के बाद हम आपी ख़दमत में दुबारा हासर हैं अभी हम कुछ ही लम्हों में आपको जो है अपने टॉपिक भी बताएंगे और बहुती इंपॉर्टन्ट हमारा आज का टॉपिक है आप मुझे अमीद है कि आप लोग इस पर बात करना जरूर चाहेंगे इस पर बात करना जरूर पसंद करेंगे और आज दुनिया जिस बरकरफ़ाई से तरकी की मनजलें तहकर रही है इससे एहले इल्म बाहुभी वाकिफ हैं और ने इल्म के साथ साथ तहकीक और तद्वीन का काम भी जा रही है जैसे आप देख रहे हैं कि अब जो भी है छोटे लेवल से लेकर उपर वाले लेवल तक जो है तहकीक जो है उसको बहुत एहम जाना जाता है और इस तेज़ रफ़ाई से तहकीकात हो रही है कि दुनिया हिरान रहे है मुसल्मानों पर हम सब जानते हैं कि इल्म हासल करना वो फर्द करार दिया क्या है और यही वज़ा है कि तुलू इसलाम के बाद मुसल्मानों ने मुक्तलिफ मैदानों में यो कारहाय नवाया अंजाम दिये वो तारीख के सफ़ात पर रक्म है इसलाम ने दीगर शौबों की तरह सुल्य इम के मामला में मुर्द जन को कि माबैन कोई तफरीक नहीं की है और नबी अकरम ص. ल. अ. का इर्शाद है कि इल्म का हासल करना हर मुसल्मान मर्द और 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 उरत पर फर्द है और नाजन यही नहीं कि सिर्फ मर्द और और ओरत के लिए इल्म की जो हासल करने की एक जैसी शर्त रखी गई है बलके इस मामला में दीनी और दुनियावी अलूम की भी तखसीस नहीं रखी गई है मुसल्मान बुराईयों से में उस लिए मुसल्मान की लिए ये भी जरूरी है कि वो बुराईयों से भी आगा रखे और मां की दरसगा आप झाल की यह और आज हम इनहीं बातों को लेकर आगे बढ़ेंगे और आपने ये बहुत ही एक common सा phrase जरूर सुना होगा कि हर काम या शक्स के पीछे किसी औरत का हाथ जरूर होता है तो इस चीज़ को लेकर हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे आज हम तालीम नस्वा पर और मौशरे में उसकी एहमियत पर मौशरे में तालीम नस्वा किसी भी नस्वा क्यों कर रही होती है किसी भी मौशरे के लिए और वो कौमें तरक्की जादा क्यों कर गई जिसमें औरतों की तालीम पर जादा जोर दिया गया जिसमें उड़तों को मर्दों के शाना बशाना तालीम और रिसर्च में आगे बढ़ने के लिए कहा गया चलिए भाई आज का हमारा टापिक तालीम निस्वा की मौशरे में एहमियत जो कि एक बहुत ही एहम बात है जैसे कि मैंने अभी कहा भी कि मां की गोद्स जो है पहनी दर्सगा है और ये भी कहा जाता है कि जो हाथ जूला जूलाते हैं हकीकतन वो ही हाथ इस दुनिया पर राच करते हैं सबसे पहले रसूल खुदा सल्ला लाह लिए वालियों की हदीसे मिबारका से अप्ते प्रोग्याम का आखास करेंगे बहुत अच्छी तमीदी गुफ्तगु आपने इस जिमन में जो कि आजका हमारा मौदू है कि रसूल लाह की हदीस है कि इल्म हासल करो मा की गोट से लहत तक यानि हिज्र अम्मा से और कबर तक यानि तालीम का यो प्रोसेस है वो किसी सूरत में रुके गाने और अगम इसको दूसरे और जावियों से देखें कि एक जगाप एमामि मुश्य काजिम उने सलाम फर्माते हैं कि मौमिन के दो दिन के भी एक जैसे नहीं होने चाहिए इसमें भी तालीम का उनसर गालिबाए भाए यानि दो दिन आपके एक जैसे कब होंगे जब आपका सीखने का अमल रुक जाएगा जैसा आज का दिन था वैसे ही गुजर गया या उससे बगतर कर लिया आमाल की सूरत में मगर मौमिन वो नहीं जिसके दो दिन एक जैसा हो यानि कि मौमिन को इर्तका हासिल है वो इर्तकाई मनाजल को तैय करता वा आगे जाएगा आज जो मैंने काम अंजाम दिये हैं तालिमात जो के हमको हमारे आमा से मासुमीन अलहीं से मिली और ये सारा इल्म मासुमीन अलहीं सलाम का रसुल्ला का दिया वाई में और रसुल्ला के कल्ब अधर पर जो है वो सहीवों की सूरत में परवदिगार नाजल किया अब तालीम की जहाँ पर और खुसूसियत के साथ तालीम निस्वा की जो हम बात करने बैठे हैं इसका एक बैगराउंट है अब यूरप के अंदर और दूसरी तरक्ती जाफ़ता कौमों के अंदर जो है वो स्पेसिफाई नहीं किया जा जाता और तों की तालीम का तालीम सब दिली है जो के एक एक इसे लोके यह बात पीचो हो घाए हम अब यहाँ बेया सीफ त में हम चीजों को मिंबर पर इसे बीां करते हैं 000 हम रमदान बेंदर जीते हैं मुहरा मkitर थे पासथ लोग अच्छे घादात में होते ही हम इgran करते हैं मगर हम बैदार कर के रुक जाते ह उन्होंने इसके पर काम करना शूकिया मगद पर पूरी दुनिया से पाबंदिया लगी उनको अगर आगर आप देखे पूरी मुस्लिम अम्मा की हालत जुमु हाली का शिगार है कि आप मुझे बता दें सिवाए गतल अगारत के असलाख खरीदने के कोई तरक्ती का काम किया ह है कहां पर नई इजादा हो रही है सतावन इठावन मुलकों में के काम नहीं हो रहा है और मकतब किसके पास है हमारे पास तालीमात किसके पास हमारे पास अपनाई भी किस नहीं है अपनाई भी गहरों अपनाई नहीं है अब जब हम तालीमे विस्वा की आज बात करने के ल होना चाहिए अगर एक औरत जोगे पड़ी लिखी नहीं हमारे के लड़कों को पढ़ाओ लड़कियों को नहीं क्यूंकि लड़कों के नौकरी करनी है और मार्शी मामिलात को समालना है लोग बुरा ना मान जाए मेरी बात का बात मुझे कहनी है बात में कहूंगा बहुत हाथियात के साथ मगर चूंके मौजू है बात तो करनी पड़ेगी और करनी भी चाहिए लड़कियों को साब क्यों न पढ़ाओ यानि कि आप एक नई जनरेशन एक ऐसी औरत के हाथ में दे रहे हैं जिसको शूर नहीं है अगर आप इसको यूँ देखें जिस औरत को अपन नहीं इस अदिस का हवाला रिया क्यों कहा फर्ज है फर्ज या किखा धर क नहीं कहा कि मेरी सुन्ट है लाकूर किषाई ए पर यद्धित पर एथ फ्रज़ में वाजब हो गया क्यों कि वज़ा इसकी वज़़ा जियrd और चाहिए कि बाक्तादियात नहीं जा के तर वह मार् गोद से निकलने वाले फिर ये खारजी टाइप के लोग होंगे जो पूरी दुनिया में फितने अजीम बर्पा किये में अगर ये गोदें सही हों और यहां से सही तालीम दी जाए वो तालीम वो उन सहीफों के मताबिक है जो गल्ब अथर पेगंपर पे नाजल हुए तो एक बासलाइयत अफराद इंजिनियर्स, साइंसदान, डॉक्टर्स, समय पिएजडी, एक सुझे और मुफकिल, दानिश्वा, ये लोग सामय है ना, अपने अपन आलिम है, तो हमने हर फिल्ड के अंदर आलिम पैदा करने हैं, उसकी बुनियाद गोध है, इसको समझ लेना चाहिए, वो लोग, जिन्हों ने अपनी बेटियों को नहीं पर है, वो तौबा करें, वो तौबा करें, इसलिए भी अली भाई, ये बड़ी बात आपकी पॉइं अगर आप फर्फूरा नहीं किया, हमें नमाज नहीं पड़ी हमें गुना मिलता है, ठीक है, हमें हमारी वो जो में लिक दिया जाएगा, और हमें माफ नहीं, नमाज माफ नहीं, ये भी फर्ज़ा, रोज़ा माफ नहीं, तो पी ये भी फर्ज़ा तो अगर आप कैसे कह सकत अब खुर क्या रहा है कोई तादाद टो मुगत नहीं कर सकतेुने किसी के दो बच्चा है लिए किसी की तास है अगर गोड तरविय द्याफ्ता नहीं मिली थो यह सब के सब शुँने कहा जाएंगे यह माश्रे को तभाई से ठुचार करें गी यह नियुक्त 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 निय व्याफता होगी, जिन्देगी का शौर रखने वाली होगी, बच्चपन से बच्चे को सैंसिबल मनाई जाएगा, अब वहाँ पर क्या है, दुनिया की लज़तों में घर्क, एश व इश्रत, दूसरों के ओपर उंगली उठाना, वो कहते हैं उर्दू में अपनी आग का शैत हैं न, एडाप्टिशन होती हैं लग लेते हैं, एक को बहुत ही ज़्यादा पढ़ाए जाए और एक को फर्स करें ना पढ़ाए जाए, उन दोनों क्या वो साथ बैटने लाइख होंगे कभी, हालागि एक बाप क्या अलाद हैं, एक मा से जन्म लिया है, तालीम इनसान को स आपने स्क्रीम को इनसान को इनसान बनाती है, तो अजे में आपको वेलकम कहेंगे, और बहुत इम्पर्टिन टॉपिक है, इस पर हम आप का भी बात करना राय देना बहुत जोड़ ज़री है, ताकि यह राय जब बिलड़ प होती है, तो फिरुप कि जाने आ फिरुशों म हैं और स्बस्टे बड़ी बात किये के अरी भाई दुनिया इस वकत ऐसे से इनकलाबात से और ऐसे से चैलेंजिस से जो है वो दोचार है कि इन हालात में इन अद्वार में जो है खवातीन की जो जिम्हादारी है वो और बढ़ जाती हैं उनको घर्लों कामकाज के साथ या अपने घरों को सभालने के साथ जो है वो दुनिया की तमाम चीज्टों से बाख़बर रहना भी बहुत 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 जरूरी है एक खुशामी करेंगे जी असलाम वाली को नहीं करेंगे जी जनाब इम्राइम वजब साफ खुशामी दीट आपको मना अच्छा टॉपिक है है और मैं इसके नहीं कहना चाहता हूँ कि मौाशियात और तालीम और इंसाफ वस्तर्स ये मौाशिये के अंदर मगाए गाउं की निसाल ले ले लग एक घाउं को ये घर को तरफी आउसका देखना हो काउठी के विद्वेट है एक इंजीनियर जी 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 जनाफ है दिने मुट्सिद्व शोबहर नहीं तलीम की जरीमद होती है और जहां पे एस्टस होगा, वहां पे चलीम होगी जहां पे इजारे अपने लेक लिएसे से काम करते होंगे वहां पे तरवान चड़ेगी, हर चीज तरवान चड़ेगी हमारा मौश्रा, मैं मिसाल देता हूँ किस तरह का गज़बा मौश्रा था कि इनकिसी चीज का भी होगी, जिए मसलिन एक मोची है जो की बनाता है, उसकी जाद को इस तरह जलीम कर दिया गया कि उसको मौश्रा का सबसे बत्तरी शेरी करा दिया गया अगर कोई एक मसलिन लखनी का कानू करने लाना है, तरखान है तो उसको जिने कर दिया गया जिक शौर्ड़ों में, इन लखो में जहांपे हम आग बैठे लखो में निन चीजे को आगढ़ी जो लखनी का कारना है, जो भी के काम करने लाना है, उसको जोड़ाकत markा करने ला लाना है, उसको मैंने लाना है हमारे आद तक बहां पे कोई मसलब फर्दग्या कोई मोची पड़ जाता है या कोई ऐसा पशले खाली आइंड़ जायला कुछनда तो जरीन कर पर रखा हुए उसकी बेटी का रिष्टा होना जा जहाँ बरेश जाइए उसके बेटी का रिष्टा हुए हमारा बाद वास जाती साल से क्या बतनी सभी किसा पर दों को तक्निकले में तो विश्टेजिए के तुमार अच्छा करो तुमार अच्छा करो कि हमारे ज़ास जाती सप्तर साल शाला से कि यह भड़न कि तुने सभी ज़ाओ है रहा जो ट्रिटिय देने जाते हैं यह ज़ाते है अदर गांडे गूपका ग्रांड गाया गिए ज़ाओ है अब जो बता है पाकिस्वां में जिस दंडेंक बार 35,000 पार तनहां उसकी बेटाई जासर बन सकती है वह वहां तर जार नहीं रिए सकती है तो बार यह नहीं नजाम ठीज़ रहना चाहिए बिलक्त इस पर लोग है पतना चाहिए और अदाल के इस तरह की हैं कि हर इससां को इसका हक्त मिलना शुरू है, बहुत शुक्त शुक्रिया और इस चीजे मैं पढ़ाई दू है, शौर है पाकिसान में बच्छों को पहने का शौर है, और हमारी आजी से जहरा जो अबादिर है, वो तो गाउन है, यहां पर यकीन करे बहुत को दो है, यहां यहां पर शौरम जाहा जो परपा हो, तैसमे महां पर किस दो इसका परगिता पीटा क इनिए पकुर्वगा थी ही, बुझा को परता ही तो फूरी क्यासी, और ये सच्चा जाक है दोने भाईप मरे भाईजर जो में ये कर दिया है, जो मिल गएक उप्र्दाहिए, जो हमें फूरी कचांचा वी ते कहते है, जो पर गए विए पढ़ाएक, जो दिया past तो मैं किसमे रूकुलानी करूंगा दो जान गरता है रूकुलानी जाएसे इनके काटम्स दो रहरा है बैसे यहां पर इंसन है आज तक बताएं कि जो निप्ते के अंदर काम करना कहा है। इसान उन्हें बेसिक चीज़े दे दिये और इजारे पे खूद ये, कि बाग इलम में बाग सकता है, कितना इलम तो हासल कर सकता है बहुत अच्छी बाश्वालेव, जजाकालला इमराइन फजल साहब, बहुत शक्रिया असलाम आलेकुम रहमतुल्ह अलेकुम सलाम रहमतुल्ह बहुत अच्छी बात इम्राइन फजल साब ने की इस पर मैं एक सवाल करूँगा अब तमाम नाजरीं से गोर करें कि NWFP में खुसियत के साथ बच्चीयों के स्कूल क्यों तबाह किये गए लड़कों के स्कूल बाइज स्कूल इतने नहीं तबाह किये जतने खुसूस असाथ तालिबान ने लड़कियों के स्कूल तबाह किये अब इससे अन्दाजा हो रहा है आपको के इंटरनेशनल साज़िश क्या है वो इस नफस को दर्क कर चुके हैं यह कि Inност… वो इस चीज को हम स्कूल है वो नफस झान चुके है कि İslam किसी भी खॉम की तर्फ्कि का रास क्या है गोत का तालिम्याफ्त होना ऑरतों का तालिम्याफ्त होना ताकि यह सास भॉगे जघड़े यह फञा यह क्या होता है? यह सब जहलत में होता है जब पढ़ा लिखा माशरा होगा ना होगा वतन बैए ये लड़ेंगे नहीं वगर ये एक एक सेंसिबल की तरीख से एक लिमिट में रहेगा हो ये नहीं होगा के टू मच हो जाए तो उन्हों ने क्या किया बच्चे के स्कूल पर हमले किया है ताकि मुसल्मानों के अंदर से जहां पर भी हमें मौका मिल रहा है मुसल्मानों में बच्चीयों को पढ़ने ना दिया जाए ताकि इनको शऔर ये पढ़ गई तो आने वाले जो उलादें हैं जिनको हम बना रहे हैं देशत गर्द वो नहीं बनेंगे वो नहीं बनेंगे उनको शाओर आ जाए गा तो यह باقاعدہ منظم طریقے अचा जिन से धमागा कराया गया ना वो भी उनी गोड़ों के है या ही गोड़ों के तो उनकों भी नहीं पता हम जो भम लगाने जा रहे हैं क्यों जा रहे हैं तो इस ये इस्तेमाल किया किया तो अब ये जो अब इसमें जिन बड़े-बड़े मुलकों ने खियानत की है ना जिन्होंने आफिसेस खोल के दी हैं वो खुदा किया जवाब देंगे उसका तो ये की है हम जो आज टॉपिक लेकर आए हैं और इसके उपर तो हमने जो ये चीजें दुनिया को सिखाई है रह्मत लिल्ला आलमीन ने दुनिया को सिखाई है जहां पर बच्चियों को जिन्दा दफन किया जा रहा था ओर्तों के कोई राइट्स नहीं थे वहाँ पर उन्हों ने और्तों के राइट्स पर बात किये उन्होंने जान्मेनों के हुकुक पर बात किये उन्होंने जो इन्वायर्मेंट के उपर बात किये उस जमाने में वो उस वकद इन चीज़ां को बात कर रहे थे ओरते तो मर्दों की तरह हैं सब एक दूसरे ही से जनम ले रहे हैं न तो यहां तो हमने उन चीज़ों को खो दिया हम कहां चले गए और आज दुश्मन हमारा उनी बातों को लेकर उस पर रिसेर्च करके कि कुरान बार बार एक चीज़ की दावत दे रहा है गोर फिकर करने करें हम अट चाहिए नहीं करना अबर टाइम लगाएंगे पूरी पूरी रात पैरों में सूजन आ जाएगी हम कुरान की तरफ देखेंगे नहीं हम पढ़ते चले आएंगे समझेंगे नहीं कुरान के राए एक आयत पढ़ लो गोर कर लो उस पर तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी कुछ थोला थोला पढ़ो उसको गोर तो करो वो करते हैं गोर नहीं करना है पढ़े जाएंगे बस पढ़े जाएंगे अतनी सी सिंपल सी एक बात जो मेरा ख़र है कि उम्मत मुस्लमा के राएंगे लेकिन जाहर है कि बाकी तरफ की आफ़ता के नॉन मुस्लिम कंट्रिस उनको यह बात समझ में आ गई है कि मौशरे में पैदा होने वली बुराईयां बहरूप और यह सब चीजें जो हैं उनकी वज़ा एक ही होती है तालीम और तरबियत की कमी और तालीम लाग चाहें कि बच्चे को पैदा होते ही किसी नरसरी में डाल दिया जाए जो ही बच्चा मां की गोद में आएगा नरसरी पहले आप बच्चे की मरसरी पहली वा की गोधी रेगा आप मुझे एक चीज़ का चबाद कि पूरे मुसल्मानों का खाने काबा मरकज हैं खाने काबा जिस मुल्क में मौजूद हैं वहां की हालत यह है कि वहां पर औरतों को गाड़ी चलाने का राइट नहीं है आप मुझे बताएं यह यह इसलाब की क्या शबी दिखाए जा रही है अगर आप से गाड़ी यह भी रखवा लिया आएगा आप नहीं चला सकती है आप मुझे बताएं आपकी जिंदगी रुक जाएगी ना सब सिस्टम रुक जाएगा मुसीबट हो जाएगी ना वहां पर कि सके रखा हुआ है क्यों किया है सब के ऊसा है ए twenty ए Mich ते ला वाले इन झूले इतनी वड़ी वालेशन पर की नहीं बोलते क्यों है क्यों मुझे रेखने का ब जलाद हैं कि एस बीहानक तस्वीर को पैस्तियर को इसलामी कहे कर पेश कर रहा है इस बैहानक तरीन को तस्वी से नहीं जिन्दा आराम से अपने घर आती है इंकिया देखो गारी नहीं चला सकती हैं यह मुसलमान तो यह जो बारीक काम हुए हुए है ना आइस्ता सुची चूटी बातों से पर में च्छाराब किया गया इसलाम का मुसलमानों की समझ में नहीं आवाज नहीं उठाते अग पर तमाम मिलकेस के उपर आवाज उठाएंगे भई यह क्या है यह किस सदी में रह रहे हो और यह कौन से स्टोनेच की बाते हो रही है क्यों नहीं काली चलाएगे वरत वो एक ड्राइवर हैर करें और उसके साथ गुमें मतलब क्यों अच्छा यह तो आपको महरम ना महरम क गंज़ार करें जब आएगा तो वो फिर उसको मर भी रही हो तो जब तक अगर किसी बाद महरम ना हो अकेली हो तो आपने उसके सारी जिन लिए तो यह जो शबी पेश की जा रही है यह खिराफ इसलाम है जो एन इसलाम है इसलाम देता है मुकमल राइट्स इसलाम जब बा इसलाम को रोके जाने का मकसद ही सबसे पहला यह जो कि अपने आपको इसलाम का ठेकेदार करते हैं जब वो करेंगे कौन सी सुन्दत बियान हो रही है तो यह समझ में नहीं आए आज तक वहां तो मत पड़ा लिखे नहीं है तो आप उड़तों की क्या लिवाई बात कर रह दो आब हूसाद रोमी रहा था हैं जब आपको बुच Efendimiz 1963 मांगी रहा वो की रहा थी रहतों में नहीं की दुन सम bathroom मूर्ण की बिस्त इसने मूछ में रहा हैं बात कुछक्रण से इससे पास ग्लाइद और भी रहा हैं और मांगी रहा है एम एको क्या क्यों किसी शहर में ने स जार इस जिन्दगी काम किया, हार्वर किया, और इसके बाद मेरे दो बेटे के, मैंने इनको पाला, और इसके बाद वे बेटे मुझे इस बुरापरे में छोड़ के चढ़े गए हैं, जो मैं इसलिए रहा हूं कि मेरे पास मेरा रोज़गा कोई है, मैं मैं बिड़ा हो चुक मैं रेविन्यू दिया, इसी शेहर में काम किया, अब इसका हक है कि अपनी ये बाकी जिन्दगी आराम से गोदारे, और फिर एक और वाक्या, एक हज़रत अमर के दोर में वाक्या हुआ कि एक और बदकारी की, तो इसको पकड़ के लेगे, हलीफा के पास, उसमें का कि जिस मैं ठीक है, जाएं, अब आराम से संग को बिलाएं, तो मौला ली आये तो उन्हें पूचा कि हाँ भी तुन्हें क्यों ये हरकत की है, उन्हें कहा कि मैं इतनी तंग दस्तू कि मेरा जो हैस्बन साब जंग में शहीर हो गया, मेरे दो तिन बच्चे थे, मेरे बार खाने, घ ये हुकमरान की जुम्हादारी है कि इसको ये चीजे परवाइड होती तो ये गुना लाखती है, बिल्कु सही, बिल्कु सही, बिल्कु सही, बहुत शुक्रिया, इम्रान साब ब्रेक का टाइम हो रहा है, आप दुबारा आना चाहें तो मुस्ट वैलकम, थैंक्यू जजा जजाए कर लाख, जजाए कर लाख, जजाए कर लाख, बहुत अंदा माश्या लाख, बढ़ है, हम एक चोटे से ब्रेक की तरफ और इंचालला आप से मजीद बात करेंगे, गुफ्तगू करेंगे इसी टॉपिक पर लेकिन एक चोटे से वक्फ है के बाद,